हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शेख julfikar और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel plumbing by Sheikh Zulfikar. आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा Wall Hung Commode fitting करने के लिए जो उसका इनलेट और आउटलेट का कंसील pipe fitting हम लोग करता हूं, वो किस हिसाब से हम लोग फिटिंग करता हूं, किस मेजरमेंट से इनलेट और आउटलेट का माप हम लोग रखता हूं और फिटिंग करते समय खास क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, ये सब जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो के थ्रू दूंगा। क्योंकि Wall Hung Commode का जो इनलेट और आउटलेट का कंसील pipe fitting होता है वो अगर सही मेजरमेंट से अगर उसका माप हम लोग नहीं रखता हूँ, ज़रा से भी अगर उन्नीस बीस होता है इनलेट और आउटलेट में, तो टाइल लगने के बाद में Wall Hung Commode दोस्तों फिटिंग करना काफ़ी दिक्कत होता है और कोमोड जो है परफेक्ट फिटिंग नहीं भी होता है। और अगर ज़्यादा इनलेट और आउटलेट में डिफरेंस रहता है माप में तो जो है Wall Hung Commode उसमें फिटिंग नहीं होता है। बाद में आपको टाइल तोड़ के फिर से टब के अनुसार इनलेट और आउटलेट का माप जो है वो आपको सही करना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो मैं शुरू करता हूँ। अभी देखिए दोस्तों, मैंने Wall Hung Commode के लिए जो उसका आउटलेट है, आउटलेट फिटिंग कर रहा हूँ। तो ये जो चार इंच का एल्बो का सेंटर है दोस्तों, ये मैंने वाटर प्रूफिंग से जो है ग्यारह इंच पे रखा हूँ, ठीक है, सेंटर। अब मैं ये जो माप है पाइप का माप, मैंने वो पाइप का माप ले रहा हूँ, क्योंकि ये जो वाटर प्रूफिंग का ऊपर दोस्तों डेढ़ इंच का माल आएगा, माचन आएगा, ठीक है, यानी जो फिनिशिंग Tiles का जो फिनिशिंग लेवल आएगा वो डेढ़ इंच आएगा। तो डेढ़ इंच अगर ग्यारह इंच से डेढ़ इंच मैंने माइनस करूँगा तो साढ़े नौ इंच आएगा, ठीक है। तो Tiles का ऊपर से जो आउटलेट का सेंटर है वो साढ़े नौ इंच होना चाहिए। अगर इनकेस दोस्तों आधा इंच कम या फिर ज़्यादा हो जाए तो टब तो फिटिंग हो जाएगा, पर साढ़े नौ इंच जो है वो उसका एक्चुअल माप है, ठीक है। Tiles का फिनिशिंग लेवल से आपका जो Wall Hung Commode का जो आउटलेट जो है उसका सेंटर साढ़े नौ इंच होना चाहिए, ये स्टैंडर्ड माप है, ठीक है। सभी टब के लिए, इंग्लिश टब के लिए आपको ये माप से जो है उसका आउटलेट का जो हाइट है वो रखना है। तो अभी आप देखिए, मैंने यहाँ पे जो आउटलेट है वो मैंने फिटिंग कर रहा हूँ। अभी मैं आपको माप के दिखा रहा हूँ। ये जो वाटर प्रूफिंग से ये चार इंच का सेंटर है, ये ग्यारह इंच पे मैंने रखा हूँ, ठीक है। डेढ़ इंच जो है Tiles आएगा और Tiles के ऊपर साढ़े नौ इंच जो है ये आउटलेट का सेंटर है। अब ये जो छः इंच का टुकड़ा मैंने यहाँ पे एल्बो में जो मैं फिटिंग करूँगा, ठीक है, तो ये फिटिंग करने से पहले एल्बो का अंदर वाशर है कि नहीं ये देखना है। नहीं अगर रहता है तो वाशर पहले डाले, उसके बाद ये टुकड़ा को जो है फिटिंग करना है, नहीं तो बाद में वहाँ से जो है पानी लीकेज होने का चांस रहता है। अभी देखिए ये जो चार का जो सेंटर है ये मैंने दीवार से अठारह इंच पे रखा हूँ, ठीक है। ये अठारह इंच जो है स्टैंडर्ड माप है, इसका मिनिमम आप सत्रह इंच पे रख सकते हैं, मैक्सिमम आप उन्नीस इंच पे रख सकते हैं, ठीक है। पर स्टैंडर्ड जो है वो अठारह इंच सेंटर पे जो है आपको रखना है। अब ये आउटलेट का जो चार इंच का जो पाइप है ये मैंने यहाँ पे आउटलेट pipe fitting कर दिया हूँ। अभी इनलेट पाइप मैं फिटिंग करूँगा। तो अभी आप देख सकते हो ये जो इनलेट पाइप चार इंच का पाइप और ये जो एक इंच का पाइप का, ये दोनों का सेंटर दोस्तों यहाँ पे मैंने सवा पाँच इंच रखूँगा, क्योंकि यहाँ पे जो टब फिटिंग होगा उसका जो इनलेट और आउटलेट का माप है वो सवा पाँच इंच है। तो Wall Hung Commode का जो इनलेट और आउटलेट का कंसील pipe fitting करने के लिए दोस्तों सबसे अच्छा है पहले आप जो भी Wall Hung Commode fitting होगा वो पहले सैंपल में मंगवा लेना है, फिर उसका इनलेट और आउटलेट का माप लेकर आपको यहाँ पे जो है कंसील में इनलेट आउटलेट का pipe fitting करना है। क्योंकि इंग्लिश टब में दोस्तों Wall Hung Commode में अलग अलग कोमोड में इनलेट और आउटलेट का माप अलग अलग होता है। किसमें साढ़े पाँच इंच होता है, किसमें सवा पाँच इंच होता है, किसमें छः इंच होता है, ठीक है। तो ऐसे माप जो है उसका अलग अलग होता है। इसलिए सबसे अच्छा है पहले आप जो भी Wall Hung Commode fitting करना है वो सैंपल में मंगवा लेना है, फिर उसका इनलेट और आउटलेट का जो सेंटर का माप है उस माप से फिटिंग करना है, ठीक है। तो आपका कोमोड जो है बाद में परफेक्ट फिटिंग होगा। अभी आप देखिए चार का सेंटर से यहाँ पे एक इंच का सेंटर मैंने यहाँ पे सवा पाँच इंच रखा हूँ, ठीक है। और ये जो चार इंच का जो पाइप है और एक इंच का पाइप वर्टिकल भी दोस्तों सेंटर में होना चाहिए, ये भी खास ध्यान रखना है। वर्टिकल बराबर भी जो है वो सेंटर में होना चाहिए। देखिए यहाँ पे जो है पूरा वर्टिकल बराबर सेंटर में है। तो क्या-क्या चीज़ दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो दोस्तों आपको सैंपल में जो है कोमोड मंगवा लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, चार इंच का पाइप का जो सेंटर है वो नीचे फ्लोरिंग से जो है आपको जो फ्लोरिंग मतलब आपका अगर फिनिशिंग लेवल Tiles का फिनिशिंग लेवल से आपको चार इंच का सेंटर साढ़े नौ इंच पे रखना है। और चार इंच का सेंटर से एक इंच का सेंटर वो यहाँ पे मैंने सवा पाँच इंच रखा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो टब फिटिंग होगा उसका सेंटर सवा पाँच इंच है। और आड़ा में दोस्तों आप देखिए एक इंच का सेंटर अठारह इंच पे रखा हूँ और चार इंच का सेंटर भी अठारह इंच पे रखा हूँ। और इस मेजरमेंट से फिटिंग करने के बाद आपका जो फ्लोरिंग से इंग्लिश टब का जो हाइट है वो टॉप लेवल हाइट आपका पंद्रह से सोलह इंच का अंदर जो है वो आएगा। अभी उसके बाद क्या करना है, ईंट का चंता करके ओटली बनाना है, फिर आपको ऐसा प्लास्टर कर देना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। तो आप मुझे अगला वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you, good bye.